जय माता रानी की। आज हम आप सभी के लिए पुनः एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर जानकारी लेकर के आए हैं और आज हम आपको प्रैक्टिकल दिखाएंगे कि स्फटिक माला की असली पहचान आपको कैसे करना है। कई लोगों के मन में ये प्रश्न रहता है, कई लोगों ने हमसे ये पूछा भी है कि असली स्फटिक की माला की पहचान हम कैसे करें। तो आज हम आपको प्रैक्टिकल रूप से दिखाएंगे। हमारे पास तीन प्रकार की माला है स्फटिक की और तीनों में तीन प्रकार के डिफरेंस है, मतलब तीनों माला थोड़ा अलग अलग तरह की हैं। तो आज हम आपको दिखाते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपको ज़रूर असली स्फटिक माला की पहचान करना आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे पास ये तीन प्रकार की मालाएं हैं। इसमें से एक ये छोटी माला है और बाकी दो बड़ी-बड़ी मालाएं हैं। इनमें से जो पहली माला है, ये जो आप देख पा रहे हैं, ये मैं दुकान से ऑफलाइन लेकर के आया था। इस तरह की माला आपको नॉर्मली आभूषण की दुकानों में मिल जाएगी। इस माला को ठीक से देखिए, ये माला बिल्कुल पारदर्शी है। ये माला पारदर्शी होने के साथ-साथ बहुत चमकदार भी है। इस माला को आप भी ज़रा ध्यान से देखिए, बाकी मालाओं में फिर आपको अंतर भी ढूंढना है। देखिए ये माला किस प्रकार से बिल्कुल पारदर्शी है, एकदम पूरी तरह साफ-साफ इसके पूरे मन के हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब हम दूसरी बड़ी माला को देखेंगे, ये देखने में कैसी है। देखिए इसके जो मनके हैं, इनमें डिज़ाइनिंग है, थोड़ा हल्का कट लगा हुआ है सभी मनके में, और ये पिछली माला की तरह बिल्कुल भी क्लीन शेप में नहीं है। इस माला में आपको ध्यान से देखना है। आपने देखा होगा पिछली माला में जो दाने थे वो बिल्कुल गोल थे, लेकिन इस माला में जितने भी दाने हैं वो बिल्कुल भी गोल नहीं हैं, कटे हुए हैं। इनमें जो डिज़ाइनिंग है वो कटी कटी हुई है। इस माला को हमने ऑनलाइन मंगवाया था और ऐसी साइट से मंगवाया था जो कि काफ़ी ट्रस्टेड मानी जाती है। मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये माला ना तो अमेज़न से आई है और ना ही फ़्लिपकार्ट से आई है। ये किसी पर्सनल वेबसाइट से हमने इसको ऑर्डर किया था। अब हम देखते हैं तीसरी माला को। ये छोटी सी जो तीसरी माला है, इसको हमने ऑफलाइन लिया था। आप सोच रहे होंगे कि ये माला इतनी छोटी कैसे है। दरअसल में ये माला भी उतनी ही बड़ी थी जैसा कि और मालाएं हैं। 108 मनके की यह पूरी माला थी, लेकिन काफ़ी दिनों तक हमने इसमें जप किया और किसी कारणवश जब इसके जो धागा होता है वो जब कमज़ोर हो गया तो ये टूट गई थी। तो हमने इसको दोबारा से इसको बनवाया नहीं है और हमने आपको दिखाने के लिए इस माला को यहाँ पर रखा है, इसलिए ये माला छोटी है। आप ध्यान से देखिए, इसके जो दाने हैं वो पूरी तरह से पारदर्शी नहीं हैं, हल्का सा इनमें धुंधला धुंधला सा दिखाई पड़ता है।
और जैसे कि बादलों का रंग होता है, ठीक उसी तरह से इसके मनके दिखाई पड़ते हैं। सबसे पहली माला जो हमने देखी थी वो बिल्कुल साफ़ और क्लियर थी, उनमें पूरी तरह से वह पारदर्शी थी, उसमें पूरी तरह से आर पार बहुत ही चमक दिखाई पड़ रही थी। दूसरी माला जो हमने देखी थी उसमें थोड़ा कम चमक थी और ये जो तीसरी माला है इसमें बहुत ही कम पारदर्शी है ये माला और इसमें आर पार बहुत कम ही दिखाई पड़ रहा है। अब हम आपको तीनों माला एक साथ लेकर के दिखाएंगे। इन तीनों मालाओं को जब हम अपने हाथ में एक साथ लेते हैं तो आप देखेंगे इनमें क्या फ़र्क दिखाई पड़ रहा है। आपको सीधा सीधा फ़र्क दिखाई पड़ेगा। ऊपर की जो माला है वह थोड़ा कम चमकदार है, कम थोड़ा पारदर्शी है और उसके जो दाने हैं वो कटिंग में है। बीच में जो माला है जो कि हमने सबसे पहले में दिखाई थी वो बिल्कुल पूरी तरह से पारदर्शी है और उसके दाने पूरी तरह गोल हैं। इसके बाद सबसे नीचे जो आप माला देख रहे हैं ये पूरी तरह से पारदर्शी नहीं है, जैसा कि पहली और दूसरी माला है उससे ये तीसरी माला बिल्कुल ही अलग है। और अब मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि इनमें जो दो माला है, एक सबसे नीचे की, एक सबसे ऊपर की, ये दोनों मालाएं असली हैं और बीच में जो माला जो कि सबसे पहले हमने आपको दिखाई थी ये ओरिजिनल माला नहीं है, ये डुप्लीकेट माला है, ये कांच की माला है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये समझ में आया होगा कि ओरिजिनल स्फटिक की माला कैसे दिखाई पड़ती है और इसकी जो डुप्लीकेसी होती है, जो नकली माला होती है, वो कैसे दिखाई पड़ती है। आप एक बार फिर से देखिए, देखिए किस प्रकार से ये इसके जो दाने हैं वो बिल्कुल एक शेप में हैं, बिल्कुल गोल हैं और इसमें जो चमक है, जो इसकी पारदर्शिता है वो बिल्कुल बहुत ज़्यादा क्लियर है, जबकि ओरिजिनल स्फटिक की माला में ऐसा नहीं होता है, वो इतना ज़्यादा पारदर्शी नहीं होता है, उसमें थोड़ा सा धुंधलापन होता ही है। और इसकी जो, इसके जो मनके हैं उसको बिल्कुल क्लियर एक शेप में बनाना बहुत ही मुश्किल होता है। इसके साथ ही स्फटिक माला की एक और पहचान होती है कि जब भी आप माला लें तो उसको अंधेरे में, आप चाहे तो दुकानदार से बोल सकते हैं कि वो लाइट बंद करके और आपको माला में थोड़ा सा प्रयोग करने दें, उसकी सत्यता को पहचानने दें। तो आप माला को लेकर के आपस में जब रगड़ेंगे तो उसमें स्पार्क होगा, थोड़ी बहुत चिंगारी निकलेगी। तो ये आ, कुल मिलाकर के इस तरह से आप स्फटिक की माला को पूरी तरह से चेक कर सकते हैं। एक तो जो अभी हमने बताया है और दूसरी बात उसको थोड़ा सा रगड़ करके भी आप देख सकते हैं। आशा है यह जानकारी आपको महत्वपूर्ण लगी होगी और इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। यदि हाँ तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जय माता रानी की।